हेलो दोस्तों, Result Mitra के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, तो इस वीडियो को ना ही तो आप स्किप कीजिएगा, ना ही इस वीडियो को बंद कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में यह वीडियो आपकी, आपके परिजनों की और आपके जान पहचान वाले व्यक्तियों की जिंदगी को बचा ले। हाल ही में जो तकनीक है ये एक प्रकार से हमारे लिए काफी घातक सिद्ध हो रही है और भारत तथा दुनिया में DIGITAL ARREST की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। एक कहावत आपने सुनी होगी, जो डर गया समझो मर गया। इस कहानी में आज हम यही समझने वाले हैं किस प्रकार से कुछ ऐसे लोग जो समाज के दुश्मन हैं, लोगों को एक प्रकार से कॉल करते हैं और उनकी जिंदगी के साथ खेलते हैं। अब ये हम चर्चा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हाल ही में हमारे देश में DIGITAL ARREST से संबंधित घटनाएं घटी हैं। अब इसमें यह मत सोचिएगा कि आपके पास कॉल नहीं आ सकता, किसी के पास भी इसमें कॉल किया जा सकता है। हो सकता है आपके पिता के पास आ जाए, भाई के पास आ जाए, माताजी के पास आ जाए, सिस्टर के पास आ जाए। तो जितना हो सके उतना इस वीडियो को आपको फैलाना है, जिससे हर कोई व्यक्ति सचेत हो सके और जो लोग आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं उनको एक सबक मिल सके। हाल की तीन घटनाओं की हम चर्चा करते हैं, फिर उसके बाद हम आएंगे टॉपिक पर। तारीख थी तीस सितंबर की। आगरा में एक महिला है मालती वर्मा जी। मालती वर्मा जी के फोन पर आठ मिनट में दस बार व्हाट्सएप वीडियो कॉल आती है। जब वह फोन उठाती है तो सामने एक व्यक्ति पुलिस की वर्दी पहने हुए बैठा रहता है और मालती वर्मा जी से कहता है कि आपकी जो बेटी है वह सेक्स रैकेट में पकड़ी गई है। अब मालती वर्मा जी इस बात को सुनकर थोड़ा असहज होती हैं, बेचैन होती हैं कि ऐसा कैसे हमारी बेटी कर सकती है। लेकिन निरंतर कॉल आ रहे थे, सामने वाला व्यक्ति पुलिस की वर्दी में था, थोड़ा उनको लगता है कि यह बात सही हो सकती है। अब मालती वर्मा जी घबरा जाती हैं, बोलती हैं तो बताइए क्या कर सकते हैं। तो ठगों के द्वारा उनसे एक लाख रुपए गूगल पे करने के लिए कहा गया। मालती वर्मा जी फोन काट देती है, फिर से फोन लगाया जाता है और चार घंटे तक कम से कम उनको, यानी कि मालती वर्मा जी को यहां पर DIGITAL ARREST करके रखा जाता है। अब बेचारी महिला थी, आपको पता है महिला घबरा जाती है, ज्यादा जल्दी आती है, पुरुष भी होंगे वो भी घबरा जाएंगे। तो मालती वर्मा जी घबरा जाती है और जब मालती वर्मा जी जी घबरा घबरा जाती हैं तो उनकी यहां पर अटैक से मृत्यु हो जाती है। इसी प्रकार की एक घटना और है जिसमें जाने माने भारत के उद्योगपति वर्धमान ग्रुप के एस पी ओसवाल जी, इनके पास एक कॉल आता है और ठग इनसे कहता है कि सुप्रीम कोर्ट ने आपके खिलाफ एक अरेस्ट वारंट जारी किया है तथा आपकी संपत्ति को सील करने की बात की है। एक वारंट ऐसा भी जारी हुआ है। अब यहां पर जो वर्धमान ग्रुप के एस पी ओसवाल जी थे, ये बड़े डर जाते हैं कि अब संपत्ति सील हो जाएगी, पुलिस पकड़ लेगी, बदनामी होगी। तो हुआ क्या, इनको दो दिन तक DIGITAL ARREST करके रखा गया और इनसे सात करोड़ रुपए की ठगी की गई। इन्होंने सात करोड़ रुपए दे भी दिए। इसी प्रकार की घटना थी मध्य प्रदेश में, जिसमें एक व्यक्ति से ढाई करोड़ रुपए की वसूली की गई। तो एक प्रकार से ये ऐसा नहीं है कि आप इससे बचे हुए हैं, मैं इससे बचा हुआ हूं, कोई भी इसकी चपेट में आ सकता है। तो इसे कहा जाता है DIGITAL ARREST. अब DIGITAL ARREST होता क्या है, सीधी भाषा में, ठेठ गांव की भाषा जिसे कहते हैं उसमें समझते हैं, क्योंकि आम आदमी का आम जिंदगी का मुद्दा है तो उसमें हम इसे समझ लेते हैं ना। तो देखो भैया, सबसे पहले होगा क्या, आपका जो व्हाट्सएप है इस पे आया हुआ एक फोन, ठीक है, एक क्या आएगा, कॉल आएगा। जब इस पे फोन आएगा तो आपको सीधे वीडियो कॉल किया जाएगा। जैसे आप रिसीव करेंगे, सामने वाला व्यक्ति या तो सरकारी कोट पैंट जैसे जज साहब वकील साहब के होते हैं वैसे होगा, या फिर पुलिस की वर्दी पहने होगा। तो आपसे ये ये क्या करेगा, इमोशनली और मेंटली टॉर्चर करेगा आपको, कॉल करेगा आपको और फिर अचानक से बोलेगा कि हम इस इस पुलिस थाने से बोल रहे हैं और आपके या फिर आपके किसी परिजन का नाम लेगा, उनके खिलाफ पुलिस में थाने में रिपोर्ट है, उन्हें हम पकड़ने जा रहे हैं। तो आप बेचैन हो जाएंगे, आप सोचेंगे पुलिस पकड़ ले जाएगी तो बदनामी होगी। तो ये ये जो ठग होते हैं इस प्रकार से बिहेव करते हैं, ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि आपके या आपके परिजन के साथ कुछ बहुत बुरा हो गया है। अब अगर आप इससे बचना चाहते हैं और मामले को रफा दफा करना चाहते हैं, जैसा कि भारत में आप जानते ही हैं मामले को रफा दफा करने का ज्यादा सिस्टम है, सोचते हैं कहां हम इन पेचीदगियों में पड़ेंगे। तो कहा जाता है कि मामले को रफा दफा करो तो इतने पैसे हमारे अकाउंट में भेज दो। लोग डर के वजह से पैसा भेज देते हैं, थाने जाएंगे, पुलिस आएगी, बदनामी होगी, कौन थाने के चक्कर लगा, इसलिए पैसा भेज देते हैं। यही चीज ओसवाल जी के साथ में हुई, मध्य प्रदेश में ढाई करोड़ रुपए लिए गए, महिला की मृत्यु हो गई, ये सब चीजें यहां पर होती रही। अब इसमें आप कहेंगे क्या किसी को शक नहीं होता? तो जो व्यक्ति फोन करता है उसका बैकग्राउंड भी पुलिस थाने की तरह होता है, तो हमें शक नहीं होता कि भैया ये पुलिस वाला है कि आम इंसान है। अब छह पॉइंट में समझो आप कि अगर आपके पास वीडियो कॉल आए तो करना क्या है, या फिर आपके दिमाग में विचार आ रहा होगा बचे कैसे, तो बचने का भी रास्ता हम बताते हैं आपको। देखो, सबसे पहले आपके पास कॉल आएगा व्हाट्सएप पर, वो भी वीडियो कॉल। और वीडियो कॉल आएगा तो इसमें आपको ऐसे बिहेव करेंगे ये लोग कि ये पुलिस वाले हैं और आपके या आपके किसी परिजन के खिलाफ एक रिपोर्ट हुई है और जल्दी आपको गिरफ्तार कर लेंगे। और ये धमकी देना शुरू कर देते हैं कि आपको दबाव बनाना, एक प्रकार से क्या करें, आपको दबाव बनाने का कोशिश करेंगे, ठीक है, और मजबूर करेंगे आपको कि आप कैमरे के सामने बने रहें, कैमरे से हटना नहीं है। मजबूर ये करेंगे कि आप किसी अन्य व्यक्ति से बात ना कर पाए या फिर किसी अन्य व्यक्ति की सलाह ना ले पाए, तो कैमरे पर सामने रहने के लिए मजबूर करते हैं, डराते हैं, धमकाते हैं और धमकी भरे लहजे में ये बात करते हैं। इनका बैकग्राउंड भी पुलिस स्टेशन की तरह होगा तो शक तो हो आपको होगा नहीं। अब यहां पर होता क्या है, पीड़ित भी सोचता है कि भैया ऑनलाइन पुलिस वाले हैं, पूछताछ कर रहे होंगे, तो सारी डिटेल अपनी ये बोल देते हैं। और फिर ये आपको पुलिस का केस और गिरफ्तारी के डर दिखा के क्या करते हैं, आपसे आपसे पैसों की मांग करते हैं, ठीक है। ये होता है आपका डिजिटल कॉल। अब बात आती है कि आपके पास कोई वीडियो कॉल आए तो digitalarrest आपको कर लिया गया है, ये कैसे समझें? तो देखो, सबसे पहली जरूरत है कि आपके पास कोई भी अननोन नंबर से फोन आए बिल्कुल मत उठाओ, ठीक। अब जैसे पुलिस वालों के कुछ स्टेटमेंट है, उसे पुलिस वाले कहते हैं कि जो पुलिस वाले होते हैं, असली पुलिस वाले, नकली नहीं, असली पुलिस वाले कभी भी व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल नहीं करते और ना ही कभी व्हाट्सएप कॉल करते हैं, डायरेक्ट कॉल आपको लगा लेंगे जब भी बात करनी होगी आपको। तो व्हाट्सएप पर अगर कॉल आए तो समझ लो पुलिस वाले तो नहीं है। दूसरी चीज, वो पुलिस वाले कभी भी व्हाट्सएप पर आपको एफ आई आर की कॉपी नहीं भेजेंगे। जैसे ये जो आपको फोन करते हैं ठग, ये आपको एक कॉपी भी भेज देंगे एफ आई आर की जो नकली होगी। तो पुलिस वाले कभी भी आपको एफ आई आर की कॉपी व्हाट्सएप पर नहीं भेजेंगे, ना ही कभी भी पुलिस वाले आपसे पैसे की डिमांड करेंगे और ना ही ये कहेंगे कि तुरंत अपनी पर्सनल जानकारी दो या फिर तुरंत क्या कीजिए पैसे भेजो। और पुलिस वाले आपको वीडियो कॉल के दौरान भी अगर करेंगे भी या फोन कॉल भी करेंगे तो किसी अन्य व्यक्ति से बात करने से मना नहीं कर सकता, आप अन्य व्यक्ति की सलाह ले सकते हो। तो आपके पास अगर कॉल आए और पैसे की डिमांड करे, समझ लो फ्रॉड कॉल है आपके पास, आपको एफ आई आर की कॉपी भेजे, समझ लो फ्रॉड है, पैसे की मांग कर रहा है फ्रॉड है, किसी अन्य व्यक्ति से बात करने के लिए बोल रहा है, मना कर रहा है तो फ्रॉड है। तो ये सारी चीजों से समझ सकते हो कि डिजिटली अरेस्ट कॉल है। देखो, अब जब कॉल आए तो हालचाल काट दो। तो हम बताते हैं यहां पर कि बचने के लिए क्या कर सकते हो आप। अगर digitalarrest से आप बचना चाहते हैं तो क्या करें। सबसे पहले तो एक बात समझो ये लोग ऑनलाइन ही आपको शिकार बनाएंगे, ऑफलाइन में सामने से कभी शिकार नहीं बनाएंगे। जानते हैं पकड़ में आए कनपटी लाल कर दी जाएगी, बहुत कूटे जाएंगे हम, तो ये ऑनलाइन ही आपको शिकार बनाते हैं। अब जगह पर आपके पास digitalarrest या फिर डिजिटली फ्रॉड के लिए कॉल आए तो कैसे बचना है? सबसे पहले तो ये कि ये जितनी भी कॉल आती हैं फ्रॉड वाली, व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, Telegram पर ऑनलाइन माध्यम से आएंगी, पहली चीज। तो सबसे पहले तो आपको यह है कि अगर आपको लगे संदिग्ध कॉल है या अननोन नंबर है, मत उठाओ। किसी की गर्ज होगी दोबारा करेगा, मजबूरी होगी दोबारा करेगा, मत उठाओ। मैसेज भेज लो, पूछ लो ये कौन हो, हम जानते हैं नहीं जानते, बाढ़ में जाओ। अगर जानते होंगे तभी बात करेंगे, हटा दो कॉल। अगर फोन उठा भी लिया आपने, मत घबराना बिल्कुल। सबसे बड़ी कमी यहीं पर होती है कि हम घबरा जाते हैं और हमारा खेल खत्म, जो डर गया वो मर गया, समझ गए ना? तो डरना बिल्कुल नहीं है। अगर फोन उठा भी लिया आपने तो आपको अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं देनी, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन नहीं देनी, आपको बिल्कुल नहीं बताना आप कौन है, बिल्कुल नहीं बताना आपके बैंक में कितना पैसा है, कौन है, आप क्या करते हैं, बिल्कुल मत बताना। अगर फोन आ भी जाए तो रोने, भैया हम तो मूंगफली बेचते हैं, भैया हम तो ठेला लगाते हैं, है ना, ऐसे रोने लगना, कोई दिक्कत नहीं है। बेशक तुम करोड़पति बने रहो, सामने वाला कहे कौन है भैया, बोल तो भैया हम मूंगफली बेचते हैं, हम तो हम तो गरीब आदमी है, मंडी में सब्जी लगाते हैं भैया, सुबह शाम तक टमाटर भट्टे बेचते रहते हैं, हमारे पास कुछ है ही नहीं, ठीक है, ऐसे रोने लगना तुम लोग जैसे मैं रो रहा था, ठीक। अब करना क्या है आपको, अपनी फाइनेंशियल फाइनेंशियल जो जानकारी है वो नहीं देनी। अगर आपको शक हो कि ये फ्रॉड कॉल है तो लंबी बातचीत ना करें, नहीं तो कोई फोन करे सोना जानू बाबू करने लगे तुम लोग, हाँ भैया बस हो गया मोक्ष की प्राप्ति, लगे हो तुम लोग दो दो घंटे तक, बिल्कुल नहीं करनी है। चाहे सोना हो चाहे मोना हो चाहे बाबू हो, काट दो फोन, ठीक है, बिल्कुल लंबी बातचीत बिल्कुल नहीं करनी है आपको। और अगर अनजान कॉल है, सबसे पहले जैसे ट्रू कॉलर है ना, बता देता है किसका कॉल है, तो ऐसे ऐप को डाउनलोड करके जरूर रखें जो ट्रू कॉलर जैसे ऐप होते हैं, और उनसे पहले वेरीफाई कर ले कॉल किसका है, है ना, तब उठाओ, मत मत उठाओ, तुम कोई बने रहो, मैं नहीं उठाना। अब देखो यहां पर व्हाट्सएप ने एक फीचर निकाला है जिसमें जो अनजान कॉल है उन्हें आप साइलेंट कर सकते हैं, अनजान कॉल आपके फोन में आएगी ही नहीं। अब आप कहेंगे भैया ये हमें कैसे पता चलेगा, तो हम सब बताएंगे, चिंता ना करो। आपको करना क्या है, व्हाट्सएप को सबसे पहले ओपन करना है, फिर व्हाट्सएप ऐप की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में एक ऑप्शन आएगा प्राइवेसी का, ठीक है, प्राइवेसी ऑप्शन में क्लिक कर देना। फिर यहां पर एक ऑप्शन आएगा कॉल्स का, तो कॉल्स के ऑप्शन को क्लिक करें। फिर यहां पर आप देखें साइलेंट अननोन कॉल्स के एक ऑप्शन होगा, उसको ऑन कर देना, ठीक है। क्या करना है, सबसे पहले व्हाट्सएप ऑन करना है आपको, ओपन करना है, ऐप की सेटिंग में जाना है व्हाट्सएप की, प्राइवेसी के ऑप्शन पर जाना है व्हाट्सएप के, कॉल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहां पर होगा साइलेंस अननोन कॉल, कर देना। भैया जो अननोन व्यक्ति होगा कर ही नहीं पाएगा आपको कॉल।
ठीक है। और अगर कॉल आ भी गया तो क्या करें? देखो, सबसे पहले तो इग्नोर करो, नंबर ब्लॉक कर दो और जाके पुलिस थाने में बता दो कि ये ऐसे ऐसे हमारे पास कॉल आया, ठीक है। और एक मैं आपको नंबर भी बताऊंगा, उस पर भी आप कॉल करके बता सकते हो। देखो, जो ये फेक कॉल आते हैं इनकी शिकायत कैसे कर सकते हैं? तो इनकी शिकायत आप ऑनलाइन भी कर सकते हो और ऑफलाइन भी कर सकते हो। ऑनलाइन कैसे शिकायत करनी है इनकी? देखो, अब आपको करना क्या है, हमारे पास कॉल आता है, हम बच जाते हैं या हम फंस जाते हैं, तो हम लोग सोचते हैं चलो हमारा गला छूटा, आगे अपना देखा। ये नहीं करना है। फ्रॉड कॉल आए और जिस नंबर से आए हाल के हाल रिपोर्ट करो इसकी, हाल के हाल एक एप्लीकेशन डाल दो, ठीक है। अब करना क्या है आपको, फेक कॉल की जो शिकायतें आती हैं या फिर फेक कॉल आती है, इनको कैसे शिकायत करें, इसके लिए गवर्नमेंट ने एक पोर्टल बनाया है, संचार साथी पोर्टल। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है आपको, किसकी? संचार साथी पोर्टल की। और यहां पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा आपको, सिटीजन सेंट्रिक सर्विस। इसके ऑप्शन पर क्लिक करनी है आपको, कहां पर? सिटीजन सेंट्रिक सर्विस के ऑप्शन पर। फिर यहां पर आप देखेंगे एक ऑप्शन आएगा रिपोर्ट सस्पेक्टेड फ्रॉड कम्युनिकेशन, इस पर क्लिक कर दीजिए। किस पर? रिपोर्ट सस्पेक्टेड फ्रॉड कम्युनिकेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। यहां पर एक फॉर्म खुल के आएगा, इस फॉर्म को आपको फिल कर देना है। और जब आप इस फॉर्म को फिल कर देंगे तो यहां पर आप देखेंगे जो फर्जी कॉल है या फिर मैसेज है उसकी डिटेल भरनी है आपको। फॉर्म में एक फ्रॉड लिस्ट आएगी कि किस प्रकार का फ्रॉड आपके साथ हुआ है, उस पर क्लिक करना है आपको। फेक कॉल या फिर मैसेज का स्क्रीनशॉट आप अपलोड कर दीजिए। लास्ट में अपना मोबाइल नंबर और अपना नाम डाल दीजिए, ठीक। और फिर आपका से कैप्चा कोड आएगा और एक ओ टी पी आएगी आपके नंबर पर, इस ओ टी पी को फिल कर दीजिए इस प्रकार से और सबमिट कर दो बाद में, तो आपकी एक ऑनलाइन फेक कॉल की रिपोर्ट हो जाएगी, जिससे अगला आदमी बच जाए। नहीं तो क्या फायदा कोई एक आध करोड़ रुपए दे के बैठ जाए, किसी की जिंदगी चली जाए, है ना। तो इतना मानव होने के नाते आप लोग कर सकते हैं। और साइबर क्राइम के हेल्पलाइन नंबर है वन नाइन थ्री जीरो, उन्नीस सौ तीस, वन नाइन थ्री जीरो। इस कॉल पर भी, इस नंबर पर भी आप कॉल करके ऑनलाइन शिकायत कर सकते हो। तो भैया जितना सावधान रहोगे उतना सुरक्षित रहोगे, आप भी सुरक्षित रहो, आपके परिजन भी रहे, आपके पड़ोसी भी रहे। तो जितना हो सके उतना इस वीडियो को फैला देना। हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट है, किसी की मेहनत का पैसा या किसी की जिंदगी यहां पर दांव पर ना लगे कुछ लोगों के थोड़े से लालच के कारण। तो जितना अधिक हो सके इसको शेयर कर देना, और वीडियो करो या ना करो इसको जरूर कर देना, किसी की जिंदगी का सवाल है, ठीक है। बहुत घटनाएं घट रही हैं, आप भी सुरक्षित रहो, आपके परिजन भी सुरक्षित रहें। मिलेंगे आपसे अपने इसी प्रकार के अगले लेक्चर में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।